Assam सरकार के आंकड़ों के मुताबिक राज्य में कुल 33 में से 26 जिले अभी भी बाढ़ की चपेट में हैं और 45 लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हैं। ये सैलाब जंगली जानवरों के लिए मुसीबत बनकर आया है। सिर्फ Kaziranga National Park में अब तक 75 से ज्यादा जानवरों की मौत हो चुकी है। Kaziranga National Park का 80 फीसदी से ज्यादा हिस्सा पानी में डूब गया है। Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान प्राधिकरण के मुताबिक अब तक चार गेंडे पानी में डूब चुके हैं, जबकि इकसठ हिरण, पाँच जंगली सुअर, दो जंगली भैंसों की भी मौत हुई है। वन अधिकारियों के मुताबिक वनकर्मियों और centre for wildlife rehabilitation and conservation ने 120 से ज्यादा जंगली जानवरों को रेस्क्यू ऑपरेशन के तहत बचाया भी है। बाढ़ में फंसे जानवरों के कई वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। एक वीडियो में दिख रहा है कि किस तरह एक बाघ भेड़ बकरियों के लिए बने छज्जे के अंदर खड़े होकर खुद को बाढ़ में डूबने से बचा रहा है। एक वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे हाथियों का एक झुंड सैलाब से बचने के लिए ऐसी जगह जाने की कोशिश कर रहा है जहां पर जल स्तर कम हो। राज्य आपदा प्रबंधन विभाग की बाढ़ रिपोर्ट में कहा गया है कि 26 जिलों के इक्यानवे राजस्व क्षेत्रों के तहत तीन गांव पानी में डूबे हैं और सैलाब से लगभग एक दशमलव दो नौ लाख हेक्टेयर की फसलें तबाह हो गई हैं। फिलहाल सैंतीस हजार पाँच सौ बयानवे बाढ़ पीड़ित लोगों को दो सौ सैंतालीस राहत शिविरों में शिफ्ट किया गया है। राज्य में कुछ छोटी नदियों का जलस्तर घट रहा है, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी अभी भी जोरहाट जिले के नेमाटी घाट, सोनितपुर जिले के तेजपुर, गुवाहाटी, गोलपाड़ा और धुबरी में खतरे के स्तर से ऊपर बह रही है। Bureau report, GoNews.